Audio Jungle.
Sharda Nagar स्थित टायर फैक्ट्री में लगी भीषण आग, दमकल की गाड़ियां मौके पर। आपको बता दें, शारदा नगर स्थित टायर फैक्ट्री में किन्हीं कारणों के चलते भयंकर आग लग गई, जिसके बाद आग लगने की सूचना आसपास के लोगों ने दमकल विभाग को दी। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचे दमकल विभाग की गाड़ियों ने कड़ी मशक्कत कर आग पर काबू पा लिया है। पूरा मामला थाना कुतुबशेर क्षेत्र के शारदा नगर का है। जनपद में निकाय चुनाव को लेकर आबकारी विभाग ने कसी कमर, पूर्व तस्करों के ठिकानों घरों पर पहुंचकर आबकारी विभाग दे रहा दबिश। आपको बता दें, जनपद में निकाय चुनाव को लेकर आबकारी विभाग ने कमर कस ली है। पूर्व तस्करों के ठिकानों घरों पर पहुंचकर आबकारी विभाग दबिश दे रहा है। पूर्व तस्करों को अवैध शराब के कारोबार से दूर रहने की चेतावनी भी दी जा रही है। साथ ही साथ आबकारी अफसरों ने अपील कर कहा है कि अगर कहीं भी अवैध शराब के कारोबार की जानकारी मिले तो विभाग को दी जाए।
सर क्या कार्यक्रम आपकी तरफ से चलाया जाए अवेयरनेस को लेकर?
चलिए, जागरूकता के विषय में हम लोग जो है आबकारी विभाग पूरी तरह से अलर्ट है और निकाय चुनावों के दृष्टिगत अवैध शराब की तस्करी और रोकथाम को देखते हुए जितने पूर्व के तस्कर हैं, जिन पे पूर्व में कार्रवाई हो चुकी है और जो फिलहाल जमानत पर रिहा हैं, उनके यहाँ अभी आवश्यक पुलिस बल को साथ लेकर दबिश दी गई है और उनको एक कड़ी चेतावनी जारी की गई है कि यदि चुनाव में किसी भी तरह की संलिप्तता या कोई भी जो है अवैध शराब की तस्करी से संबंधित कोई भी आपकी संलिप्तता पाई गई तो बहुत कठोर कार्रवाई की जाएगी। साथ ही साथ हम लोगों ने आम लोगों से भी अपील की है कि सरकारी नंबर वितरित करते हुए कि अगर कोई भी सूचना अवैध शराब की तस्करी, बिक्री या फिर निर्माण से संबंधित प्राप्त होती है तो हम लोगों को बताएं, उस पर तुरंत कार्रवाई होगी और अगर कोई महत्वपूर्ण जो है कोई कार्य कराएगा तो उस पर कोई इनाम का भी हम उस पर विचार कर रहे हैं।
अच्छा सर, ये नगर में चल रहा है पूरे जनपद में?
पूरे जनपद में ये कार्यक्रम जो है हम लोगों का चला हुआ है।
थाना फतेहपुर परिसर में पहुंचकर पच्चीस हजार रुपए के इनामी बदमाश ने किया सरेंडर, एसपी देहात ने दी जानकारी। आपको बता दें, योगी सरकार में खाकी का खौफ बरकरार है। थाना फतेहपुर परिसर में पच्चीस हजार रुपए के इनामी बदमाश ने लूट की रकम लेकर सरेंडर कर दिया। बदमाश ने चालीस हजार रुपए की लूट की घटना को कुछ दिन पहले अंजाम दिया था। इस संबंध में एसपी देहात ने पुलिस लाइन स्थित कार्यालय से पत्रकारों को संबंधित जानकारी भी दी।
जी, एक मार्च को थाना फतेहपुर क्षेत्र अंतर्गत एक भारत फाइनेंस कलेक्शन कर्ता के साथ लूट हुई थी, जिसमें 16 मार्च को दो अभियुक्त गिरफ्तार करके जेल भेजे गए थे। इसमें इस घटना में एक अभियुक्त जिसका नाम अभिनव राणा है, वो उसी समय से फरार था निरंतर, और आज थाना फतेहपुर पर वो स्वयं आकर सरेंडर हुआ है, जिस और अपने तख्ती एक लेके आया था जिसमें उसने लिखा था कि मैं खुद से सरेंडर कर रहा हूं। वो पुलिस का पच्चीस हजार का इनामी अपराधी भी था। हमने लगातार उसके जो ठिकानों पर दबिश दी थी और काफी दबाव भी बनाया था, जिस वजह से उससे पूछताछ में उसने बताया वो देहरादून और हरिद्वार के कई इलाकों में छुपकर रह रहा था। आज वो पुलिस के जो दबिश लगातार जो दी जा रही थी उस वजह से आज वो सरेंडर किया है थाना फतेहपुर में, और आज हमारी वो लूट का पूर्णतः खुलासा हुआ। आज उसने चालीस हजार रुपए जो लूट में उसके साथ उसका जो हिस्से में आए थे वो भी थाना फतेहपुर पुलिस में एज अ सरेंडर में के वक्त इनकम जमा कराई है रकम।
सर, इससे पहले इसके कितने साथी फरार पकड़े गए थे और ये कब से फरार चल रहा था और कहाँ कहाँ इसके ठिकानों की दबिश दी जा रही है?
देखिए, ये रहने वाला बुढ़ाना मुजफ्फरनगर का है और <clears throat> इसके कई जो रिलेटिव्स हैं उसके यहाँ भी और बुढ़ाना में भी निरंतर दबिश दी जा रही थी, और इस घटना में ऑलरेडी दो इनामी अभियुक्त ऑलरेडी गिरफ्तार कर लिए गए हैं और जो तीसरा शेष अभियुक्त है वो आज सरेंडर हो गया।
ठीक है।
कलेक्ट्रेट पहुँचे मंडला आयुक्त डॉक्टर लोकेश एम तहसील सदर एवं कलेक्ट्रेट परिसर का किया निरीक्षण, दिए आवश्यक दिशा निर्देश। आपको बता दें, मंडला आयुक्त डॉक्टर लोकेश एम कलेक्ट्रेट पहुँचे, जहाँ पर उन्होंने तहसील सदर एवं कलेक्ट्रेट परिसर का निरीक्षण करते हुए तहसील सदर के अंतर्गत तमाम व्यवस्थाओं एवं रिकॉर्ड्स को चेक किया। इस दौरान मंडला आयुक्त के साथ जिलाधिकारी अखिलेश सिंह, एसडीएम सदर किंशुक श्रीवास्तव एवं अन्य अधिकारीगण, कर्मचारीगण मौजूद रहे। इस दौरान मंडला आयुक्त ने संबंधित को आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। हसनपुर चौक पर पुलिस द्वारा चलाया गया जबरदस्त वाहन चेकिंग अभियान, 30 से अधिक काटे चालान। आपको बता दें, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक के निर्देशन में त्योहारों को लेकर एवं कानून व्यवस्था सुदृढ़ बनाए रखने हेतु हसनपुर चौक पर सीओ चित्रांशु गौतम के नेतृत्व में पुलिस बल द्वारा जबरदस्त वाहन चेकिंग अभियान चलाया गया और यातायात नियमों का पालन न करने वाले वाहन चालकों के चालान काटे गए। इस दौरान 30 से अधिक वाहन चालकों के चालान काटे गए। इस दौरान भारी पुलिस बल भी मौजूद रहा।
जनपद में न्यायालय ने पोक्सो एक्ट के अपराधी को पाँच वर्ष के कारावास एवं बीस हजार रुपए के अर्थदंड से किया दंडित। आपको बता दें, एक अभियुक्त द्वारा थाना नकुड़ क्षेत्र से एक नाबालिग लड़की को बहला फुसलाकर ले जाने की सूचना पर थाना नकुड़ में संबंधित धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया गया था। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक के निर्देशन में थाने से की गई सशक्त पैरवी एवं प्रयासों के कारण जनपद में न्यायालय ने पोक्सो एक्ट के अपराधी को संबंधित मामले में दोषी पाते हुए पाँच वर्ष के कारावास एवं बीस हजार रुपए के अर्थदंड से दंडित किया है। जिला अस्पताल फ्लाईओवर पर पीडब्ल्यूडी द्वारा किए जा रहे मरम्मत कार्य का एसएसपी ने लिया जायजा। आपको बता दें, एसएसपी डॉक्टर विपिन ताड़ा द्वारा जिला अस्पताल फ्लाईओवर पर पीडब्ल्यूडी द्वारा किए जा रहे मरम्मत कार्य का जायजा लिया गया एवं रूट डायवर्जन हेतु संबंधित को आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए गए। इस दौरान भारी पुलिस बल भी मौजूद रहा। पुलिस लाइन सभागार में सेवानिवृत्त हुए पुलिसकर्मियों को एसएसपी ने दी शुभकामनाएँ। आपको बता दें, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक विपिन ताड़ा द्वारा पुलिस लाइन सभागार में सेवानिवृत्त हुए पुलिसकर्मियों को माला पहनाकर प्रशस्ति पत्र भेंट कर एवं शॉल देकर सम्मानित किया गया तथा अग्रिम जीवन की शुभकामनाएँ भी दी गई। एसबीडी पुल आज से मरम्मत के कार्यों को लेकर बंद कर दिया गया और इसमें जोरों शोरों से काम शुरू हो गया, जिससे कि बरसात व अन्य कारणों से पुल में किसी प्रकार की क्षति न हो और संबंधित विभाग के अधिकारी भी मौके पर मौजूद रहे, जिससे कि ठीक प्रकार से कार्य हो सके और पुल को आगे भी इसी प्रकार मजबूत रखा जा सके। इससे लोगों को आवागमन में खासा परेशानी का सामना करना पड़ा और कचहरी के पुल पर पूरे दिन जाम की स्थिति बनी रही। नगर निगम से मशाल मार्च का शुभारंभ करते निगम के स्वच्छता एम्बेसडर व अपर नगरायुक्त आदि स्वच्छता के लिए निगम ने निकाला स्वच्छ मशाल मार्च। आपको बता दें, नगर निगम द्वारा शाम निगम परिसर से स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत एक स्वच्छ मार्च मशाल निकाला गया। मार्च का नेतृत्व निगम के स्वच्छता एम्बेसडर अंतर्राष्ट्रीय साइकिलिस्ट बाबूराम सैनी व अंतर्राष्ट्रीय जूडो रेफरी दीपक गुप्ता व अपर नगरायुक्त एस के तिवारी ने किया। केंद्र सरकार द्वारा स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत गत 7 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर स्वच्छोत्सव 2023 लॉन्च किया गया था, ताकि अपशिष्ट प्रबंधन एवं महिलाओं की स्वच्छता में भागीदारी को बढ़ाते हुए उनके नेतृत्व में स्वच्छता आंदोलन को गति दी जा सके।
Saharanpur Bhuteshwar Mahadev मंदिर में रामनवमी के उपलक्ष्य में भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें श्रद्धालुओं ने पहुंचकर धर्म लाभ उठाया। मंदिर में पूजा अर्चना की गई और भगवान से अपने घर में खुशहाली के लिए प्रार्थना की। इस अवसर पर वहां पहुंचे श्रद्धालुओं ने जानकारी देते हुए बताया कि हमें खुशी है कि योगी सरकार ने हमारे त्योहारों पर इस प्रकार के कार्यक्रमों के आयोजन किए और इससे लोगों का उत्साह बढ़ता है। इस प्रकार के धार्मिक कार्यक्रम होते रहने चाहिए और उसमें भारी संख्या में लोग पहुंचते हैं और इस प्रकार के कार्यक्रमों से हमारे परिवार, बच्चों को हमारी धर्म व संस्कृति का ज्ञान होता है।
कार्यक्रम आयोजित किया गया?
आज उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा और उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री यशस्वी योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा पूरे उत्तर प्रदेश के समस्त जिलों में सरकार के द्वारा रामनवमी उत्सव के अंतर्गत रामायण के पाठ हुए। आज नगर विधायक जी के द्वारा सहारनपुर के तीन मंदिरों में गीता मंदिर बेरीबाग और हरि मंदिर आवास विकास और श्री भूतेश्वर महादेव मंदिर प्रांगण, यहाँ पर हम इस समय उपस्थित हैं। यहाँ पर आज रामायण पाठ हुआ है। उसी कड़ी के अंतर्गत आज पहले रामायण पाठ हुआ, उसके पश्चात भजन और उसके पश्चात वैष्णवी नृत्यालय द्वारा जो उनकी निर्देशक है रंजना नायब, उनकी पूरी टीम, उनकी बालिकाओं के द्वारा नृत्य प्रस्तुति के द्वारा रामायण का पाठ किया गया। और आज बहुत ही सभी भक्तजन अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं कि उनके एक वोट की ताकत कि आज पूरे उत्तर प्रदेश में भगवान राम के जन्म को बड़े हर्षोल्लास के साथ सरकारी कार्यक्रम के अंतर्गत मनाया गया। और आज यहाँ पर जो ये कार्यक्रम हुआ है, इस क्षेत्र के समस्त वासियों ने उसका रसास्वादन किया और उस पूरे धार्मिक आयोजन का शुभ लाभ उठाया। और हम परमपिता परमेश्वर से ये प्रार्थना करते हैं कि जिस प्रकार उत्तर प्रदेश की सरकार ने सनातन धर्म की रक्षा के लिए और हिंदुत्व की भावना को जागृत करने के लिए पूरे उत्तर प्रदेश के समस्त जिलों में इस प्रकार का आयोजन किया, भगवान उनकी दीर्घायु करे और हम सब उनसे प्रेरणा लेकर हिंदुत्व की और सनातन की ध्वजा को इसी प्रकार फहराते रहें। यही हमारी शुभकामनाएं हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।
जय।